नमस्कार, जोहार, मैं हूं पलटू महतो और आप देख रहे हैं झारखंड प्लस यूट्यूब पर पलटू ऑफिशियल पर। जी हां दोस्तों, तमाम झारखंड के रिलेटेड मैं वीडियोस आपको आ, इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करते रहता हूं और आज भी वही टॉपिक को लेकर आया हूं। पता ही होगा कुछ दिन पहले 60 40 niyojan niti को लेकर पहला चरण यानी कि 25 मई तक जो संसद और विधायकों को ज्ञापन सौंपने का तारीख था वो ख़त्म हो चुका है और उसमें बहुत सारे विधायकों का समर्थन भी मिला है और साथ में संसदों का समर्थन मिला है। इसके बाद अगला चरण जो है सभी कोई वेट कर रहे हैं, बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि उसका कोई भी अभी तक आ, देखने को नहीं मिला है। हालांकि जो कुछ भी विधायक संसद में मिला तो उसका विजुअल तो हम लोग लगातार आपको देते आए और दिखाए भी। तो इसी को लेकर हम अगले बात करेंगे कि क्या कुछ है आगे की रणनीति, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है कि जो 60 40 niyojan niti को लेकर तमाम झारखंड में जो विधायक और संसदों को ज्ञापन सौंपा गया उसमें समर्थन काफ़ी भरपूर मिला है। जहाँ तक मुझे पता है और जो सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है कि बहत्तर विधायकों ने समर्थन दिया है। बहत्तर विधायक यानी कि हमारे इक्यासी विधायकों में से बहत्तर का समर्थन मिला है। इसमें से ऐसा भी है कि जो 60 40 niyojan niti में तमाम झारखंड के जितने विधायक हैं उनमें से बहत्तर लोगों ने जो समर्थन दिया है वो कुछ कुछ ऐसे हैं जो 40 विधायक ऐसे हैं जिन्होंने मुख्यमंत्री को अपने लेटर पेड से भेजा है कि हाँ 60 40 गलत नीति है और इसका समर्थन में मैं भी आया हूँ, तो आप इस नीति को जितना जल्दी हो सके ध्वस्त करने की कोशिश करिए और आगे जो नया नीति है उसमें विचार करने की ज़रूरत है। जी हाँ, तमाम झारखंड में ये मुद्दा कहीं ना कहीं एक छिड़ा हुआ है और इसी को लेकर तमाम झारखंड के युवाओं में ये आक्रोश बना हुआ है कि किस तरह से हम लोग का रोज़गार मिलेगा, किस तरह से नौकरी आएंगी, किस तरह से वैकेंसीज आएगी, क्योंकि जितने भी वैकेंसीज आ रही है उसमें 60 40 का रेशियो देखने को मिल रहा है। कैसे मिल रहा है? क्योंकि जितने भी वैकेंसीज आ रही है उसमें से अधिकतर लोग जो है बाहरी आने की कोशिश किया जा रहा है और झारखंडी जो मूलवासी हैं, झारखंडी अपने अपने ही राज्य में रोज़गार नहीं मिलने के कारण वो लोग काफ़ी चिंतित हैं और चिंतित होना भी चाहिए। तो इसी के लेकर जो तमाम झारखंड के जेएसएससी के टीम थे, जेएसएससी के जो प्रमुख माने जाते हैं छात्र नेता devendranathmahto, जिसके मार्गदर्शन से आज तमाम ये जो रणनीति बनी इसमें अमल होने की कगार में है और हुआ भी। पहला चरण खत्म हो चुका है 10 मई से 25 मई तक। अब दूसरा चरण जो स्टार्ट होने वाला है वो 26 मई से लेकर 9 जून तक या 10 जून तक होगा। उसमें से आ, क्या कुछ खास है उसको हम जानेंगे। हालांकि आपने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये पता चल ही गया होगा कि अपना जो झारखंड की कला संस्कृति है, जो सांस्कृतिक चीज़ों से रूबरू कराएंगे लोगों को कि हमारा झारखंड अभी एक ऐसे मोड़ पे आ चुका है जहां से हम लोगों को किसी तरह का कोई भी चीज़ नहीं मिल पा रहा है और बाहरी इसमें अपना वर्चस्व बनाए हुए हैं। तो इसको लेकर झारखंड को जागरूक करने के लिए हमारे यहाँ के जो वाद्य यंत्र है जैसे मांडर, ढोल, नगाड़ा और सखुआ का पत्ता से ये लोगों को रूबरू कराया जाएगा। जहाँ पे भीड़ भड़ाका होगा वहाँ पे जाके बोला जाएगा कि झारखंड हमारा संकट में है, इसमें आप सबकी ज़रूरत है। झारखंड की स्थिति कहीं ना कहीं हमेशा कुछ ऐसा ही रही है जो लोगों में एक डर बना हुआ रहता है कि हमारे झारखंड में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। इसी को लेकर तमाम झारखंड के छात्र नेता और छात्र जागरूक होके इस अभियान को चलाए और अभियान ये एक जन आंदोलन बना। जन आंदोलन ये उस टाइम हुआ था जब अंग्रेज के टाइम भी ऐसा चीज़ हमें देखने को नहीं मिला था, जो आज छात्र जब संकट में पहुँचे तो कहीं ना कहीं इस तरह का माहौल बन गया। आगे हम जानेंगे। हालांकि मुझे एक चीज़ समझ में अभी भी नहीं आ रहा है कि जिस तरह से सदन में अगर बैठ के सब विधायक मंत्री अगर बोलते कि 60-40 जो वैकेंसीज आ रही है, जो कुछ भी नीतियाँ आ रही हैं वो गलत है, कहीं ना कहीं हर एक पार्टी पॉलिटिक्स रहे हैं, गलत को बढ़ावा दे रहे हैं और इसी ले, इसी को लेकर तमाम झारखंड के युवा चिंतित हैं। और चिंतित होने से कुछ नहीं होने वाला है, आपको घर से बाहर निकलना पड़ेगा। जिस तरह से आंदोलन का रूपरेखा बना और जन आंदोलन बना और कहीं ना कहीं ये चीज़ आगे जाके कुछ अलग ही मोड़ लेगी, क्योंकि 60-40 का रेशियो जो है कहीं ना कहीं ख़त्म होने के कगार में आ ही गया होगा। क्योंकि जब सरकार जब समर्थन देंगे तो छात्र और ज़्यादा अपने मजबूती और चट्टानी एकता का परिचय देंगे। इसी तरह के बातों को लेकर तमाम जो चीज़ हैं आपको मैं दिखाते आ रहा हूं और इस चैनल में इतना विश्वास बन चुका है कि कहीं ना कहीं एक ऑथेंटिक न्यूज़ जो है वो आपको मिलता रहता है। और अभी भी कुछ लोग जो सहयोग नहीं दिए हैं, सपोर्ट नहीं किए हैं, कुछ ऐसे नेता मंत्री हैं जिन्होंने अभी भी सहयोग नहीं दिए हैं, गुप्त सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है, तो उन लोगों से क्या उम्मीद कर सकते हैं जब छात्र की दशा को दशा दशा और दिशा को आप नहीं समझ सकते हैं तो किस काम के सरकार हैं आप। हालांकि सरकार से हमें टिप्पणी करने की कोई ज़रूरत है नहीं। दूसरी बात, हाँ, जो झारखंड के युवाओं का कहना है कि विधायक और सांसदों का समर्थन तो मिल गया, आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, आगे की रणनीति तय हो रही है। बहुत जल्द आप लोगों से आ, इसको बताया जाएगा, दिखाया जाएगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा। जिस तरह से आप लोगों ने इस विधायक सांसदों का समर्थन में अपना सहयोग दिखाएं, इसी तरह का बनाए रखें, ये छात्र नेता का कहना है। और तमाम चीज़ों को आप अपने स्तर से रखने की कोशिश करिए और अपना जो आ, मूल मकतब है उसको आप देखने की कोशिश करिए, क्योंकि अपना गरिमा ही नहीं रहेगा, अपना अगर रोजी रोजगार ही नहीं मिलेगा तो आप किस काम के रहोगे। झारखंड अगर बन के झारखंडियों का हित नहीं होगा तो झारखंड में होने और ना होने का क्या फ़ायदा। तो तमाम झारखंड के युवाओं को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिस तरह से आपने जन आंदोलन को समर्थन दिया है उसी तरह का समर्थन आगे भी होना चाहिए, ये छात्र नेता का कहना है। और जिस तरह से आपने दिखाया ये कहीं ना कहीं ऐतिहासिक के पन्नों में ये दर्ज होने वाला है, क्योंकि एक पंद्रह दिन का जो आंदोलन रहा, जन आंदोलन रहा, उसमें से जो लोग सत्ता पे बैठे हैं उन लोगों से ही मोहर और सिग्नेचर मरवाया गया कि हाँ हम इसको विरोध में समर्थन देंगे और छात्र को इसमें समर्थन देने के लिए आगे आए। तमाम चीज़ों की जानकारी के लिए हम आपसे फिर आगे मिलेंगे, लेकिन एक चीज़ जो जितने कोई भी हैं, जितने कोई में मिला, सबने एक ही चीज़ बोला कि सिक्सटी फोर्टी नहीं चलतो, सिक्सटी फोर्टी नहीं चलतो तो क्यों आप आगे नहीं बोले? जब नहीं चलतो, अभी जब छात्र आगे आए तो बोलते हैं कि सिक्सटी फोर्टी नहीं चलतो, जिससे भी मिल रहे हैं ये तो आंदोलन को मैंने करा खड़ा किया है, कोई भी नेता मंत्री बोलते जा रहे हैं कि, तो पहले आप क्यों इस चीज़ को नहीं समझे जब आपको समझना चाहिए था कि हमारे झारखंड के छात्रों को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, झारखंडी स्टूडेंट को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, आपको डिसाइड करना है ना कि सत्ता में जो लोग हैं, सत्ता में जो आप बैठे हैं, तो क्यों नहीं कहीं झारखंड के लोग आपको भेजे हैं, बाहर के आदमी तो आके भेजे नहीं है, तो आपको झारखंडियों का हित करना चाहिए। और ये चीज़ तमाम झारखंड के युवा कहना है और जितने भी लोग हमसे देख रहे हैं, हमको देख रहे हैं और आप मेरे बातों को सुन रहे हैं, जिस तरह से आप लोगों ने इस जन आंदोलन को कराया है, ये कहीं ना कहीं ऐतिहासिक रहा और ऐतिहासिक पन्नों में ये दर्ज होने वाला है। आगे की जानकारी हम आपसे फिर मिलेंगे। कुछ कुछ ऐसे नेता मंत्री हैं जिसका मैं आपको थोड़ा थोड़ा विजुअल दिखाने की कोशिश करूंगा कि इन लोगों ने कहा है कि सिक्सटी फोर्टी नाइन चल तो हम भरपूर समर्थन करते हैं। आगे कहाँ थे आप, पहले कहाँ थे आप, कि आपने पहले क्यों नहीं किया और अभी आके आप कर रहे हैं। सही बात है, आप छात्र के साथ दे रहे हैं, पहले भी आपको देना चाहिए था। हालांकि फिर आपसे मिलेंगे, कुछ वीडियो को देखिए और फिर आपसे बात करेंगे, देखते हैं, मिलाते हैं आपको। और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल में सब्सक्राइब करके रख लीजिए, जुड़े रहें, बने रहें, ताकि कोई भी न्यूज़ आपको मिस ना हो। जोहार, नमस्कार। उतना मिनट होला।